हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं खेमेंद्र शर्मा नए वीडियो लेक्चर माध्यम के साथ उपस्थित हूँ। छात्रों, आज का टॉपिक है हमारा जिस पर विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे, मूल्यांकन के प्रकार। Paper code 403, assessment of learning, types of evaluation. अभी हमने मूल्यांकन के बारे में पिछले वीडियो वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ अध्ययन किया है। मैंने बहुत कुछ बताया आपको मापन के बारे में, मूल्यांकन के बारे में। तो यहाँ पर वहाँ आपने पढ़ा मूल्यांकन क्या है, मापन क्या है, उसका प्रोसेस क्या है, ये सारी चीज़ें पढ़ी, अध्ययन किया। तो यहाँ पर मूल्यांकन कितने प्रकार का होता है, टाइप्स क्या हैं उसके। तो मुख्यतः आप ये देख रहे होंगे, ये मैंने डायग्राम बनाया है, इसमें कार्य मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। कार्य के आधार पर इनको डिवाइडेशन का अलग अलग किया गया है। कार्य के कार्य के आधार पर अकॉर्डिंग टू फंक्शन, प्रकृति के आधार पर और व्याख्या के आधार पर। तो पहला जो आ, अभी हम अध्ययन करेंगे कार्य के आधार पर। कार्य के आधार पर जो मूल्यांकन है वो उसके टाइप्स हैं चार। पहला है प्रारंभिक या संरचनात्मक संरचनात्मक मूल्यांकन, Formative evaluation. सेकंड है योगात्मक मूल्यांकन, सिमुलेटिव मूल्यांकन एवोल्यूशन। थर्ड है निदानात्मक मूल्यांकन यानी डायग्नोस्टिक एवोल्यूशन। फोर्थ है पद स्थापन मूल्यांकन, प्लेसमेंट एवोल्यूशन। और जो प्रकृति के आधार पर है वो दो प्रकार का मूल्यांकन माना गया है। पहला प्रारंभिक यानी Formative और सेकंड सिमुलेटिव सिमुलेटिव संरचनात्मक और योगात्मक। और व्याख्या के आधार पर भी दो प्रकार का मूल्यांकन माना गया है, उसको वर्गीकृत किया गया है। समान संदर्भित मूल्यांकन, नॉर्म्स रेफरेंस इवैल्यूएशन, और सेकंड है मानदंड संदर्भित यानी क्राइटेरियन रेफरेंसेस। तो ये मुख्य रूप से जो इसके प्रकार माने गए हैं वो चार ही माने गए हैं, चार जो कार्य के आधार पर हैं। ठीक है, मैंने इसमें मैंने देखिए मेंशन किया हुआ है यहाँ पर प्रारंभिक, Formative, Summative, डायग्नोस्टिक और प्लेसमेंट एवोल्यूशन। ये चारों एवोल्यूशन, चारों मूल्यांकन मुख्य रूप से माने गए हैं। नेक्स्ट है, अब हम बात करेंगे विस्तारपूर्वक जो अध्ययन करेंगे वो प्रारंभिक या संरचनात्मक मूल्यांकन के बारे में अध्ययन करेंगे। तो प्रारंभिक या संरचनात्मक मूल्यांकन क्या मूल क्या है, कौन सा मूल्यांकन है छात्रों? ये वो मूल्यांकन है जो कोई भी कार्य, कोई कार्यक्रम, योजना, प्लानिंग, प्रोसेस, सामग्री की प्रभावशीलता, सामग्री की प्रभावशीलता, गुणवत्ता, वांछनीयता या उपयोगिता का आकलन करता है। उस कार्यक्रम, योजना, प्रक्रिया या सामग्री को और अधिक प्रभावशाली, गुणवत्तापूर्ण, वांछनीय तथा उपयोगी बनाया जा सके।
इस जैसे आप कह सकते हैं प्रारंभिक मूल्यांकन में किसी निर्माणाधीन कार्यक्रम, योजना, प्रक्रिया या सामग्री को अंतिम रूप देने से पहले उसके प्रारंभिक प्रारूप का मूल्यांकन किया जा सके। सपोज that हम कोई कार्य, कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, कोई कार्यक्रम का आयोजन करने जा रहे हैं, तो उससे पहले, कार्यक्रम करने से पहले जो उसकी रूपरेखा है, हमने प्लानिंग की है, फ्रेमवर्क तैयार किया है, ब्लू प्रिंट तैयार किया है, तो उसका मूल्यांकन करना, उस प्रोग्राम का मूल्यांकन करना कि हाँ कोई कमी तो नहीं रह गई है, तो उसमें सुधार किया जा सके ताकि वो इफेक्टिव हो, प्रोग्राम अच्छे से ऑर्गेनाइज हो। ठीक है, तो इस प्रकार का जो मूल्यांकन होता है वो प्रारंभिक या संरचनात्मक मूल्यांकन कहलाता है। यहाँ आप कह सकते हैं किसी नवीन शिक्षण विधि, पाठ, पाठ्यक्रम, सहायक सामग्री आदि में संशोधन में व सुधार करने की दृष्टि से यदि इसका मूल्यांकन किया जाता है तो इसे प्रारंभिक मूल्यांकन कहते हैं। छात्रों, हम अध्ययन करते हैं इसके फंक्शंस की, इसके कार्य क्या क्या हैं। तो इसके कार्य हैं, पहला कार्य है निदानात्मक कार्य, दूसरा पद स्थापन कार्य। मुख्य रूप से इसके तीन कार्य हैं। और तीसरा जो है देखभाल, monitoring, diagnostic work work, placement work और मॉनिटरिंग वर्क। जो पहला है निदानात्मक कार्य, वो है ये ऐसी विधि है या प्रविधि को पहचानने में सहायता करता है जो शिक्षण व सीखने की प्रक्रिया के लिए सबसे सही हो, अच्छी हो, उपयुक्त हो। नेक्स्ट है प्लेसमेंट वर्क। ये छात्रों के उस कार्यक्रम या पाठ्य वस्तु में स्थित बत, स्थिति बताता है जो अभी चल रही है या चल रहा है, समाप्त नहीं हुआ है, अर्थात वर्तमान में संचालित पाठ्यक्रम के संदर्भ में छात्र की उपस्थिति क्या है। नेक्स्ट है इसका तीसरा कार्य देखभाल, मॉनिटरिंग। ये अध्यापक की सहायता करता है कि वह अपने छात्र की प्रतिदिन की सीखने की गति पर नज़र रख सके तथा यदि वह उससे संतुष्ट नहीं है तो उसमें आवश्यक परिवर्तन कर सके। ठीक है, यहाँ पे मॉनिटरिंग की जो बात की गई है वो टीचर के लिए ऑब्जर्व करना, मॉनिटरिंग करना स्टूडेंट्स की कि कोई कमी तो नहीं हो रही है, सीखने जो सीखने की गति है उस पर नज़र रखना। ठीक है, नेक्स्ट है इसकी विशेषताएं। छात्रों, हम जो टॉपिक के बारे में अध्ययन कर रहे हैं वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपका एग्जाम में 99% आता है ये। ठीक है छात्रों, इसको सही रूप से दोबारा दो दो तीन तीन बार वीडियो इसकी देखिए आप और इसके नोट्स बना लीजिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी विशेषताएं, संरचनात्मक या प्रारंभिक मूल्यांकन की विशेषताएं।
पहले है इसमें फर्स्ट, ये सीखने की प्रक्रिया का आवश्यक भाग है। ठीक है छात्रों, ये सीखने की प्रक्रिया का आवश्यक भाग है। ये सीखने की प्रक्रिया में बार बार करना पड़ता है, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो क्या पता कोई निगेटिव चीज़ सीखे जा रहा है, छात्र सीख रहा है तो सीखता रहेगा, वैसे ही कुछ गलत कर कर रहा है तो गलती करता रहेगा। जो गलती उसको एक बार गलती की है लगातार अगर उसको चेक नहीं किया जाएगा, उसका निरीक्षण नहीं किया जाएगा, उसमें सुधार नहीं किया जाएगा तो वो ऐसी होती रहेगी। नेक्स्ट है, इसमें परिणाम छात्र तथा अध्यापक को तुरंत ही पता लगते हैं। नेक्स्ट, ये छात्रों की सीखने की प्रक्रिया को गति प्रदान करता है। ठीक है छात्रों, समय समय पर जो मूल्यांकन होता रहता है उस मूल्यांकन से सीखने की जो प्रक्रिया है वो उसकी गति तीव्र हो जाती है। इनके निर्माण में कम समय लगता है, मतलब इस प्रकार का जो मूल्यांकन किया जाता है उसके निर्माण में कम समय लगता है। कभी ये कार्य अध्यापक केवल निरीक्षण द्वारा भी इसको पूर्ण कर सकता है। ये छात्रों को ये छात्रों को उनकी प्रगति की जानकारी देता है। इनका स्वरूप मुख्यतः अध्यापक निर्मित टेस्ट के रूप में होता है। ये अध्यापक को उसको शिक्षण तथा निर्देशन तकनीक में तुरंत बदलाव के अवसर देता है, यानी गाइड कब गाइड करना है नहीं करना है उसके बदलाव में तुरंत ही अवसर देता है। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं हम उपकरण टूल्स, किन के आधार पर ये मूल्यांकन संभव है या किया जाता है। तो पहला है इसमें कक्षा गतिविधियों के समय छात्रों का निरीक्षण। जब एक टीचर क्लास में टीचिंग कर रहा होता है, यानी कि क्लास में कोई एक्टिविटी चल रही है, क्लास एक्टिविटी, टीचिंग, कोई भी प्रोग्राम, तो उसके समय छात्रों का निरीक्षण करना, इसके आधार पर यह मूल्यांकन संभव है या किया जाता है। नेक्स्ट है कक्षा शिक्षण पर आधारित गृह कार्य, जो क्लास में क्लास वर्क कराया गया उसके बेस पर होमवर्क देना बच्चों के लिए, छात्रों को। नेक्स्ट मासिक परीक्षाएं, मंथली एग्जाम्स, एनुअल एग्जाम्स या मंथ। नेक्स्ट है कक्षा में लिए गए टेस्ट, छात्रों का स्वयं मूल्यांकन, औपचारिक अनौपचारिक प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम, जैसे कभी कभी क्वेश्चनार प्रोग्राम या कोई एक्टिविटी रख ली जाती है, फॉर्मल नॉन फॉर्मल वो प्रोग्राम। नेक्स्ट है छात्रों तथा शिक्षक के मध्य अगर सपोज that questionnaire competition रख ली जाती है, रख लिया जाता है, उसके बेस से भी पता लग जाता है कि हाँ बच्चा कितना सीख रहा है, छात्र कितना सीख रहा है, ठीक है, और उसमें सुधार किया जा सकता है। नेक्स्ट है छात्रों द्वारा समय समय पर ली गई प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक, समय समय पर छात्रों द्वारा जो लिया गया फीडबैक है उस उससे भी मूल्यांकन होता है और इसी प्रकार का मूल्यांकन होता है। छात्र नेक्स्ट है छात्रों का कक्षा में लिए गए टेस्ट या उसके परिणाम।
ठीक है छात्रों, नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकंड योगात्मक मूल्यांकन क्या है, Summative Evaluation। ये जो मूल्यांकन होता है जस्ट इसका अपोजिट होता है, जैसे अभी जो था प्रारंभिक या संरचनात्मक संरचनात्मक मूल्यांकन, ये मूल्यांकन किसी कार्यक्रम को ऑर्गेनाइज करने से पहले किया जाता है। बट ये ये जो मूल्यांकन है योगात्मक मूल्यांकन, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। योगात्मक मूल्यांकन किसी पूर्व निर्मित यानी ऑलरेडी डेवलप्ड शैक्षिक कार्यक्रम, योजना, प्लानिंग, प्रोसेस या कार्यक्रम सामग्री की समग्र वांछनीयता को ज्ञात करने की प्रक्रिया से है। अर्थात योग योगात्मक मूल्यांकनकर्ता किसी शैक्षिक कार्यक्रम, योजना या सामग्री को स्वीकार करने से पहले या भविष्य में जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया जा सके। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये मूल्यांकन पहले से ही जारी तथा स्वीकृत योजनाओं पहले से ही जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया था कि ये हाँ जो योजनाओं को जारी रखने या उपलब्ध अनेक विकल्पात्मक कार्यक्रमों या सामग्री में से किसी एक सर्वाधिक उपयुक्त का चयन करने की दृष्टि से किया जाता है। यानी कोई भी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जा रहा है उसकी रूपरेखा पहले से तैयार है, या आप कह सकते हैं यहाँ पर योजना, शैक्षिक कार्यक्रम, सामग्री का समग्र वांछनीय रूप जो ऑलरेडी पहले से डेवलप्ड है डेवलप्ड है पूर्व पूर्व निर्मित है, ठीक है, तो उसका मूल्यांकन अंत में किया जाता है, बीच में मध्य में नहीं किया जाता। तो इस प्रकार का जो मूल्यांकन होता है योगात्मक मूल्यांकन होता है। इस मूल्यांकन प्रक्रिया की शुरुआत में न होकर सदैव प्रक्रिया समाप्ति के बाद में किया जाता है। यानी ये मूल्यांकन कोई प्रोसेस है, कोई प्रक्रिया है, उसके सी समाप्ति के बाद ही किया जाता है। योगात्मक मूल्यांकन के लिए अनेक बार रूब्रिक्स का भी प्रयोग किया जाता है, जिनका प्रयोग करके सफल योगात्मक मूल्यांकन किया जाता है। इस मूल्यांकन के लिए परीक्षाओं का आयोजन सत्र की समाप्ति पर किया जाता है। बात करते हैं हम इसकी किसकी, फंक्शंस की, इसके कार्य। इसके कार्य जो हैं चार हैं, श्रेय देना यानी क्रेडिट, सर्टिफिकेटिंग, सर्टिफाइंग प्रमाण पत्र देना, प्रमोटिंग, सिलेक्शन। श्रेय देना, प्रमाण पत्र देना, प्रोन्नति करना, चुनाव देना, चुनाव करना। श्रेय देने की बात करते हैं, ये सीखने वाले को इस इस बात का श्रेय देने का कार्य करता है कि उसने अपने शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त कर लिया है या नहीं कर लिया है। प्रमाण पत्र देना, हम छात्रों के लिए प्रमाण पत्र देते हैं, सर्टिफिकेट देते हैं, उससे इस बात की पुष्टि होती है या वो सर्टिफिकेट इस बात इसके लिए प्रमाणित करता है कि छात्र अपने प्राप्त किए गए लक्ष्यों के बाद कोई कार्य कर सकता है।
सपोज़ that आप जैसे बीएड कर रहे हैं, बीएड की आपको डिग्री मिल जाएगी तो हाँ ये वो डिग्री इस बात का प्रमाण होगी कि आप टीचर बनने लायक हो, आप टीचर बन चुके हो, आपका यहाँ के टीचिंग कर सकते हैं, ये कार्य शिक्षण कार्य कर सकते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है प्रमोटिंग। ये छात्रों को अगली कक्षा में प्रोन्नत या प्रमोशन दिए जाने का अवसर प्रदान करता है। नेक्स्ट है चुनाव। इसके आधार पर छात्रों का अगले कोर्स या कक्षा के लिए चुनाव किया जाता है, यानी कि बच्चा पास हो गया है और वो क्या कर सकता है, दूसरे क्लास में एडमिशन ले सकता है। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं हम विशेषताएं की। इसकी विशेषताएं, ये किसी कोर्स या कार्य के कक्षा के अंत में किया जाता है हमेशा। नेक्स्ट है इसकी प्रवृत्ति कैसी होती है, निर्णायक होती है, मतलब एक रिजल्ट देती है ये यस या नो में, पास या फेल, जिसे कहते हैं पास हो गया स्टूडेंट्स, ठीक है, फेल हो गया, मतलब निर्णय निर्णय देना, क्योंकि ये छात्रों के निष्पत्ति यानी उपलब्धि अचीवमेंट के बारे में बताता है, इससे पता लगता है बच्चे ने कितना अचीव किया है। नेक्स्ट है इसकी विशेषता, ये केवल शिक्षक निरीक्षण पर आधारित नहीं हो सकता। ये मूल्यांकन जो है, जैसे आपने उसमें पढ़ा था संरचनात्मक मूल्यांकन में कि वो एक टीचर क्लास में अगर निरीक्षण कर लेता है तो मूल्यांकन संभव है निरीक्षण के आधार पर, बट इसमें नहीं है। ये मूल्यांकन निरीक्षण पर आधारित नहीं है। इसका मुख्य उद्देश्य ये बताना है कि प्राप्ति क्या हुई है, कितना बच्चे ने अचीव किया है, ठीक है, उपलब्धि क्या हुई है। नेक्स्ट है ये छात्रों की सीखने की प्रक्रिया के समय होने वाली कठिनाइयों के बारे में ही नहीं बताता, क्योंकि ये अंत में प्रक्रिया के सीखने की प्रक्रिया के अंत में ही किया जाता है। नेक्स्ट है इस परिणाम ग्रेडिंग या पद स्थापना में प्रयुक्त किए जा सकते हैं। नेक्स्ट कभी-कभी इसके परिणाम नकारात्मक भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है पॉजिटिव भी हो। नेक्स्ट आप कह सकते हैं ये सीखने वाले को अभिप्रेरित प्रेरित कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, मोटिवेट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। नेक्स्ट लास्ट योगात्मक मूल्यांकन के उपकरण, कौन से ऐसे टूल्स हैं, कौन से टेक्निक्स हैं, मेथड्स हैं जिनके आधार पर ये मूल्यांकन किया जाता है। इसमें है पहला मुख्य परीक्षाएं, मेन एग्जाम्स। नेक्स्ट वार्षिक परीक्षाएं, एनुअल एग्जाम्स। नेक्स्ट प्रोजेक्ट कार्य या असाइनमेंट वर्क, पूर्ण कंप्लीट सिलेबस से संबंधित। नेक्स्ट अध्यापक का स्वयं मूल्यांकन, टीचर जो खुद सेल्फ एवोल्यूशन अपना करता है, मूल्यांकन करता है वो। नेक्स्ट मानक परीक्षाएं जो नॉर्म्स एग्जाम्स होते हैं वो, रेटिंग स्केल्स, प्रैक्टिकल्स एग्जाम्स, छात्रों का मूल्यांकन, शिक्षण की प्रभावशीलता के संबंध में, ये सभी इसके उपकरण हैं। ठीक है छात्रों, नेक्स्ट मिलते हैं न्यू न्यू वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.